हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, फोर्थ चैप्टर के वर्ड प्रॉब्लम्स में काफ़ी सारे क्वेश्चन मैंने आपको कराए थे और आर डी शर्मा से भी मैंने कुछ एक दो क्वेश्चन आपको दिए थे और इवन ऐसा क्वेश्चन दिया था मैंने आपको जो सिर्फ डिजिट चेंज था, बाकी ऑलमोस्ट सारी चीजें सेम थी। तो मैं उम्मीद करता हूं कि वो आपसे हो गया होगा। अच्छा, आज जो मैं टॉपिक कराने जा रहा हूं, कई बार मैंने बीच बीच में आपसे कुछ ऐसे quadratic equation पूछे जिसके फैक्टर नहीं बने, याद है आपको? ठीक है, अगर याद नहीं भी है तो मैं अभी सिखाऊंगा कि कुछ ऐसे quadratic equation होते हैं जिनके फैक्टर आप बना ही नहीं सकते, तो हम क्या करें। तो आज एक ऐसा मंत्र सीखने जा रहे हो आप, चाहे फैक्टर बन जाए आपके, चाहे फैक्टर ना बने, ये रूल हर मेथड पर काम करेगा। यानी अगर आप फैक्टर बना सकते हो तो भी, फैक्टर नहीं बना सकते हो तो भी, जिसे हम कहते हैं डिस्क्रिमिनेट मेथड। क्या कहते हैं बच्चों? डिस्क्रिमिनेट, ठीक है, डिस्क्रिमिनेट मेथड, ठीक है, हिंदी में विविधकर विधि, विविधकर विधि, विविधकर विधि। अच्छा, अब जरा ध्यान से सुनना, डिस्क्रिमिनेट मेथड, विविधकर विधि में क्या करना होता है हमें प्यारे बच्चों, इसमें ना हमें कोई भी quadratic equation दी गई होगी जिसका आप फैक्टराइज नहीं कर सकते, नॉन फैक्टराइज होगा वो, ठीक है, गुणनखंड नहीं हो सकता, गुणनखंड रहित होगा, गुणनखंड आप कर ही नहीं सकते, इसके फैक्टर बना ही नहीं सकते। जैसे हम क्या करते थे अब तक, क्या करते थे, एक्स स्क्वायर के लास्ट वाले, एक्स स्क्वायर वाले को और लास्ट वाले को मल्टीप्लाई करते थे और उसका फैक्टर बना के बीच वाला ले आते थे, ऐसे ही करते थे। लेकिन बच्चों इस बार करोगे ना, होएगा ही नहीं आपसे, क्या दुनिया के किसी से भी, टीचर से भी नहीं होएगा वो। क्यों नहीं होगा? क्योंकि फैक्टर बन ही नहीं सकता। जैसे एक एग्जांपल लेता हूं, X square plus two X plus one बराबर जीरो, मैंने ये एग्जाम्पल ले लिया, ठीक है। या एक काम करो, ऐसा ले लो, ये यहां पे भी एक्स ले लो, यहां पे भी एक्स ले लो, ठीक है, या यहां पे थ्री एक्स ले लो, थ्री एक्स ले लो, जो मर्जी आप ले सकते हैं। यहाँ पे डिजिट वन थ्री फाइव कुछ भी ले लो। अब एक बात बताओ, अब इसका फैक्टर बनाना है मुझे, मुझे क्या बनाना है, फैक्टर। इसके आगे क्या है, वन, ये रहा आगे, ये रहा लास्ट, वन वन या वन। लो जी, अब मुझे किसी भी तरीके से, चाहे जोड़ के, चाहे माइनस करके, चाहे मल्टीप्लाई करके, चाहे डिवाइड करके, किसी भी तरीके से आप मुझे बीच में थ्री ला के दिखाओ।
किसी भी तरीके से ला के दिखाओ भाई, कोई नहीं ला सकता, ना आप ला सकते हो ना मैं ला सकता हूँ। तो भाई क्या ये quadratic equation नहीं है? तो भाई बिल्कुल है, quadratic equation है। कैसे पता चला? क्योंकि हाईएस्ट पावर टू है। जिस भी यानी जिस भी अगर सीरीज की हाईएस्ट पावर टू होती है हम उसे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। कब? जब जीरो के बराबर नहीं है। अगर जीरो के बराबर है तो वो quadratic equation है, यानी कि द्विघात समीकरण है। हमने यहाँ तक सीखा है, लेकिन बच्चों फैक्टर नहीं बन रहा, ये तो बहुत बड़ी समस्या हो गई। तो आखिर क्या हम करें कि इसका फैक्टर बन जाए? आखिर क्या हम करें कि इसका क्या बन जाए, फैक्टर बन जाए। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे एक रूल होता है, यहाँ पे एक रूल होता है। क्या रूल होता है आपको मैं बता दूँ, मैं इस कंडीशन के हिसाब से रूल बता रहा हूँ कि हमें ना डिस्क्रिमिनेट मेथड बोला गया है ना, तो आप डी निकालिए पहले। और डी कैसे निकलता है? B square minus four A C. B कौन है? एक्स के साथ वाला, माइनस फोर ए कौन है? एक्स स्क्वायर के साथ वाला, और सी कौन है? ये। क्या मेरे बच्चों को समझ में आ रहा है ये? चलो, जब आपकी डी की वैल्यू निकल जाए तो भाई आप ये बताइए मुझे कि quadratic equation में आखिरकार आप वैल्यू निकालते किसकी हो? आप वैल्यू निकालते हो प्यारे बच्चों एक्स की। किसकी वैल्यू निकालते हो? एक्स की। तो आप एक्स की वैल्यू कुछ इस प्रकार निकालेंगे, minus b plus minus under root d upon में टू ए। ये एक्स निकालने का फॉर्मूला होगा। फॉर्मूला क्या है? Minus b plus minus under root d upon में टू ए। बी कौन सा है? एक्स वाला। ए कौन सा है? एक्स स्क्वायर वाला। और अंडर रूट डी कौन सा है? जो ये वैल्यू आप निकालोगे। चलो ट्राई करते हैं, ठीक है, हम ट्राई करते हैं। चलिए देखेंगे जरा, d is equal to b square minus four A C. B कितना है? थ्री का स्क्वायर है। फोर ए कितना है? वन। सी कितना है? वन। थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर वन जा फोर वन जा फोर, फोर। तो आपके पास d की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों? फाइव। D की वैल्यू कितनी आ गई? फाइव। अब आपको वैल्यू किसकी निकालनी है? X की। वैल्यू किसकी निकालनी है? X की। तो मेरे प्यारे बच्चों नाउ अगर आपको x निकालना है तो x में आपको क्या निकालना होगा? Minus b plus minus under root d upon में टू ए। ठीक है, x बराबर माइनस बी। देखो अब मेरी बात ध्यान से सुनना प्यारे बच्चों, ये जो माइनस लगा रखा है ना, ये फॉर्मूले का माइनस है। अब b यहां पे कौन है? थ्री, तो उसको लोगे आप ब्रैकेट में। हो सकता है आपको यहाँ पे थ्री माइनस का भी दिया हो, तो आप यहाँ पे क्या लेंगे? माइनस का थ्री। अगर यहाँ थ्री है तो थ्री लो, माइनस थ्री है तो माइनस थ्री लो। इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि ये जो माइनस है ये किसका माइनस है? फॉर्मूले का माइनस है, ठीक है। और फिर plus minus under root d की वैल्यू कितनी है? फाइव अपॉन टू, ए की वैल्यू कितनी है? वन।
हाँ जी, तो क्या बना, x is equal to minus three plus minus under root five upon में टू वन जा टू। तो अब इसकी वैल्यू कैसे लिखेंगे x की, एक बार वैल्यू लिखेंगे प्लस में, ठीक है, और एक बार वैल्यू लिखेंगे किसमें बच्चों, माइनस में। तो ये आपके x के दोनों रूट्स आ गए। क्या आ गए, दोनों रूट्स आ गए। तो बच्चों जीरोज नहीं बोलते, जीरोज पॉलिनोमियल में निकालते हैं। क्यों? क्योंकि हम ऐसी वैल्यू पुट करते हैं जिसपे जीरो हो जाए। और ये कौन सी वैल्यू है, ये हमें पहले से इक्वेशन दी गई है। तो इक्वेशन को सॉल्व करके हमने जो ये आंसर निकाला, तो ये है कौन है इनके, ये रूट्स हैं। ये कौन है इनके, रूट्स। हिंदी में कहते हैं इन्हें मूल। क्या कहते हैं इन्हें, मूल। तो प्यारे बच्चों, जिस भी क्वेश्चन का फैक्टर बन जाए या फैक्टर ना बने, आपको करना ऐसे है, ठीक है। अब मैं एक क्वेश्चन ऐसा कराऊँगा जिसके फैक्टर बन जाते हैं, ठीक है, फिर भी इस फॉर्मूले से हो जाएगा। तो जरा इसे उतारो, फिर मैं आपको फॉर्मूले वाले क्वेश्चन करवाता हूँ, सॉरी फैक्टर वाले करवाता हूँ जिसके फैक्टर बन जाए। अभी चार पाँच क्वेश्चन कराऊँगा, अपने आप सब समझ में आएगा, टेंशन मत लो। चलो नोट कर लिया बच्चों। अब देखो, अगर नोट कर लिया आपने तो एक क्वेश्चन बताता हूँ जिसका आप बिना यानी कि बिना फैक्टर बनाए आप फैक्टर वाले क्वेश्चन को पूरा कर सकते हैं, ठीक है। जैसे चलो इस क्वेश्चन को लेते हैं, मैं क्वेश्चन लेता हूँ जिसका आप फैक्टर इजीली बना सकते हो, ठीक है। हम्म, कौन सा क्वेश्चन ले लें, कौन सा क्वेश्चन ले लें, चलिए ये क्वेश्चन सही रहेगा। हाँ जी, ये क्वेश्चन देखिए, x square minus three x minus ten बराबर जीरो। ये प्यारे बच्चों आपको एक quadratic equation दी गई है। अब जरा ध्यान से देखेंगे बच्चों, अगर मैं इसका फैक्टर बनाना चाहूँ ना तो बना सकता हूँ। कैसे? यहाँ इसके आगे क्या वन, वन को टेन से मल्टीप्लाई करूँगा टेन, फैक्टर कटूंगा दो, फाइव, फाइव, वन, फाइव में से टू जाएगा थ्री आ जाएगा, हो गया, फैक्टर बन सकता है। लेकिन मैं आपको ये चेक करवाना चाहता हूँ कि क्या फैक्टर जिनका हो क्या उसमें भी ये फॉर्मूला अप्लाई होगा? तो हाँ जी होगा। कैसे? देखो मैंने क्या बताया, चाहे फैक्टर हो चाहे फैक्टर ना हो, पहले आप क्या निकालेंगे, डी निकालेंगे। डी कैसे निकलता है?
डी कैसे निकलता है? B square minus four A C. B कितना है? माइनस का थ्री। याद रखना बच्चों, मुझे पता सबने थ्री बोला होगा, लेकिन याद रखना यहाँ पे हर चीज पे आगे अगर प्लस है तो प्लस लो, माइनस है तो उसका माइनस इंक्लूड करते हुए चलना है, ठीक है। तो बी का कौन है यहाँ पे? थ्री नहीं है, माइनस थ्री है, माइनस थ्री का स्क्वायर फोर। ए कितना है? वन। सी कितना है? माइनस का टेन। मैंने क्या बोला था? माइनस इंक्लूड करते हुए चलना बच्चों, सब बच्चे गलत कर रहे होंगे मुझे पता है। मैं जो बोल रहा हूं देखो एक बात याद रखना, अगर मेरी सिर्फ बात सुन लोगे ना आप तो मैथ के अंदर स्टार बना दूंगा, अगर बात को ध्यान से सुन रहे हो। अगर बात को ध्यान से नहीं सुन रहे हो, अपने आप को ज्यादा इंटेलिजेंट समझ रहे हो, तो फिर तो मैथमेटिशियन हो आप। <coughs> सॉरी, हाँ जी, बस सिर्फ बातों को ध्यान से सुनना है। मैंने क्या बोला है कि इस डी वाले में माइनस हो चाहे प्लस हो, इंक्लूड करते हुए चलो। तो भाई सी कितना है? माइनस का टेन, इंक्लूड करते हुए चलो। थ्री का square nine, minus minus plus four ten forty, क्या बन जाएगा? Forty nine. Now value किसकी निकालनी थी हमें, तो क्या आ जाएगा? Minus B plus minus under root D upon में टू ए एक्स। अब मैंने क्या बताया था, ये माइनस किसका है? फॉर्मूले का, और बी क्या है आपका? बी है आपका माइनस का थ्री, तो आप रखोगे यहां पे माइनस का three plus minus under root D, under root D मतलब फोर्टी नाइन और टू ए की वैल्यू वन। <coughs> सॉरी बच्चों, माइनस माइनस ये क्या हो जाएगा? प्लस का three plus minus under root forty nine, under root forty nine किसका होता है? सेवन का होता है, और ये आ गया टू। तो x बराबर एक बार प्लस में और एक बार माइनस में, तो सात और तीन दस बटा दो, तीन में सात गया माइनस चार बटा दो, कट गया पांच, कट गया दो, x की वैल्यू एक बार पांच और x की वैल्यू एक बार माइनस दो। क्या यही फैक्टर बना था पहले भी? पहले भी जब आपको ये क्वेश्चन करवाया गया था तब भी यही फैक्टर बना था और आज भी यही फैक्टर बना है। तो इसका मतलब क्या है बच्चों कि हमारे पास चाहे quadratic equation का फैक्टर बने चाहे फैक्टर ना बने, आपको इस वाले फॉर्मूले का यूज करके आप उसका आंसर निकाल सकते हो। समझ में आई सभी को बात? नोट करो, फिर एक क्वेश्चन आपको करने के लिए देता हूं। और जो बातें मैंने समझाई है प्यारे बच्चों उसको ध्यान से समझ के चलना कि माइनस हो चाहे प्लस हो, इंक्लूड करते हुए चलना है, ठीक है। अगर उसमें गलती कर दी तो भाई आंसर डेफिनेटली गलत आएगा, फिर मत कहना कि सर मेरा आंसर हर बार गलत आ रहा है। तो गलत आने का कारण यही है कि आपने माइनस या प्लस इंक्लूड करते हुए नहीं चले हो। यहां तो चलो बच्चे फिर भी ध्यान रखते हैं, यहां तो बिल्कुल ध्यान नहीं रखते। इस माइनस को ध्यान रखना कि ये माइनस क्या है, पहले से ही फॉर्मूले का माइनस है। तो ये सब ध्यान करते हुए चलेंगे सभी बच्चे।
मैं उम्मीद करता हूं सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा। ठीक है, छोटी सी क्लास है बच्चों आज, ठीक है, ज्यादा बड़ी क्लास है नहीं। ठीक, चलो देखेंगे जरा। चलो एक क्वेश्चन देता हूं मैं आपको करने के लिए, ठीक है, एक क्वेश्चन देता हूं मैं आपको करने के लिए। Two x square minus three x plus five बराबर जीरो, ये तो अभी दिया ना, नहीं चलो करो ये। देखो हमें साफ पता है इसका फैक्टर बन रहा है। अगर बच्चों आपने वीडियो पॉज करके सॉल्व किया होगा तो आपको साफ दिखाई दे रहा है फाइव टू जा टेन और टेन का फैक्टर फाइव और टू, फाइव में से टू जाएगा थ्री आ जाएगा। ठीक है, तो भाई अगर मुझे इसी मेथड से करना है तो मैं पहले क्या निकालूंगा, डी निकालूंगा, B square minus four A C, B कितना है माइनस का थ्री, फोर ए कितना है टू, सी कितना है फाइव, अब प्लस का फाइव है तो फाइव ही रहेगा, थ्री का स्क्वायर नाइन माइनस हाँ जी फोर टू जा एट, एट फाइव जा फोर्टी, और ये कितना आ गया, ये आ गया बच्चों क्या आपका माइनस का थर्टी वन। बस कहानी शुरू होती है यहां से, कहानी शुरू होती है यहां से। डी की वैल्यू क्या आ गई माइनस थर्टी वन। ठीक है, अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, अब ध्यान से सुनना। अगर ये कंडीशन समझ गए तो कभी जिंदगी में गलती नहीं होगी इस मेथड में। बच्चों याद रखना, quadratic equation में, द्विघात समीकरण में, द्विघात समीकरण में, हाँ जी द्विघात समीकरण में बड़े प्यार से देखना, d की वैल्यू तीन तरह की हो सकती है। D की वैल्यू तीन तरह की हो सकती है। अब कहोगे सर ये क्या बजा के, तो बताते हैं भाई। भाई पहली बात, d की वैल्यू अगर जीरो से बड़ी आए, जीरो से बड़ी, one two three four fifty, fifty one, hundred, lakh crore कुछ भी आ जाए, बस जीरो से बड़ी होनी चाहिए, मतलब वैल्यू प्लस की होनी चाहिए। वैल्यू क्या होनी चाहिए, प्लस की। कोई सी भी वैल्यू, जरूरी नहीं है वन टू थ्री फोर, कितनी भी बड़ी वैल्यू हो सकती है, बस जीरो से बड़ी होनी चाहिए। तो हम इसे कहते हैं, हम इसे कहते हैं टू डिस्टिंक्ट Real roots, real roots, दो अलग, दो अलग वास्तविक मूल, वास्तविक मूल। मतलब क्या, कहने का मतलब क्या है इसका? इसका कहने का मतलब है कि अगर d की वैल्यू जीरो से बड़ी आएगी तो इसके रियल रूट्स आएँगे, हो सकता है, और दोनों कैसे आएँगे? अलग अलग। दोनों कैसे आएँगे? दो अलग अलग रियल रूट्स आएँगे, दो डिस्टिंक्ट क्या आएँगे? रियल रूट्स, वास्तविक मूल। ठीक है, चलो अब अगर जीरो की, अगर d की वैल्यू जीरो आ जाती है, अगर d की वैल्यू क्या आ जाती है? जीरो, तो भाई याद रखना क्या आएगा भाई? Two same, two same real roots, two same real roots मतलब क्या? दो एक समान, एक समान वास्तविक मूल। कभी कभी देखा होगा आपने कि आपने quadratic equation सॉल्व की होगी और आंसर बिल्कुल सेम आया होगा। याद करो अगर ये वाला equation hundred x square minus twenty x plus one बराबर जीरो, तो इसका आंसर टेन, टेन और टेन आया था, पता ऐसे ही आया था ना कुछ, टेन और टेन, पता नहीं वन बाय टेन और वन बाय टेन आंसर आया था। तो मतलब क्या आया? आंसर सेम आया। तो जब आंसर सेम आया तो इसका मतलब क्या है? जरूर वहाँ पे डी क्या रहा होगा? जीरो रहा होगा। डी क्या रहा होगा? जीरो। अच्छा, अब कंडीशन क्या आती है? अब कंडीशन आती है कि अगर d की वैल्यू जीरो से छोटी है, जीरो से छोटी का मतलब d की वैल्यू माइनस में आ गई, d की वैल्यू किसमें आ गई? माइनस में। तो अगर d की वैल्यू माइनस आ जाती है तो आंसर है नो रियल रूट्स, कोई आंसर नहीं निकल सकता, कोई वास्तविक मूल नहीं, कोई वास्तविक मूल नहीं होगा, नहीं होगा। तो लो भाई अब जरा देखो यहाँ d की वैल्यू क्या है? माइनस थर्टी वन, यानी कि जीरो से छोटा हो गया, तो इसका मतलब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? नो रियल रूट्स, यहाँ पे इसका कोई वास्तविक मूल नहीं होगा, आगे सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, अच्छा अब कहोगे जब इसका रियल रूट्स है नहीं तो ये दिया क्यों है? तो ये भी सिखाएँगे कहाँ, इलेवेंथ क्लास के फिफ्थ चैप्टर में ये भी सिखाएँगे कि भाई आखिरकार अगर d की कुछ माइनस थर्टी वन आया भी है तो ये गया कहाँ? ये क्वेश्चन अगर बना है तो किसी कारण से तो बना होगा, ठीक है, तो फिर बना ही क्यों? अगर जब इसका आंसर ही नहीं आता तो भाई ये क्वेश्चन बना ही क्यों? तो आंसर तो भाई कहीं ना कहीं होगा, तो वो आंसर कहाँ छुपा है वो आपको इलेवेंथ क्लास के फिफ्थ चैप्टर में बताया जाएगा कि आखिरकार इसका आंसर कहाँ छुपा है। टेंथ में आपको इसका आंसर क्या देना है? सिर्फ और सिर्फ इतना आंसर देना है कि अगर d की वैल्यू जीरो से छोटी आ जाती है तो आपको बोलना है नो रियल रूट्स, कोई वास्तविक मूल नहीं होगा। पल्ले पड़ गया? ये पूरी कंडीशन उतार लो और ये भी उतार लो, जल्दी से कर लो, है ना आसान?
इसको अच्छे से बच्चों नोट कर लो, ठीक है, कि डी की तीन कंडीशन, जब जीरो से बड़ी वैल्यू होगी तो दो रूट्स आएंगे, रियल रूट्स आएंगे। रूट्स यहाँ पर रूट्स का मतलब ये मत समझना अंडर रूट, ठीक है, रूट्स का मतलब आंसर है यहाँ पर, ठीक है। तो दो रियल रूट होंगे, दो वास्तविक मूल होंगे, ठीक है। जबकि क्या भाई, अगर जीरो के बराबर है तो दोनों वास्तविक होंगे लेकिन सेम होंगे, और अगर छोटा होगा जीरो से तो मतलब कोई रियल रूट नहीं होगा, जिसे मैंने यहाँ पे समझाया है, ठीक है। ये फोर पॉइंट फोर का फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट है, ठीक है, हो गया। चलो अब देखो जरा, अब इसी का जरा सेकंड पार्ट देखो। अब आप आर डी शर्मा से ना इसके सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। देखो अब इसी का मैं सेकंड पार्ट अगर कराऊं आपको, हाँ जी, सेकंड पार्ट देखो जरा, सेकंड से पहले थर्ड देखो, सेकंड से पहले थर्ड देखो। Two x square minus six x plus three, two x square minus six x plus three बराबर जीरो। तो फिर वही करेंगे, पहले डी निकालेंगे, b square minus four a c, b कितना है माइनस का सिक्स स्क्वायर, फोर ए कितना है टू, सी कितना है थ्री। मैंने बताया ना कि भाई माइनस इंक्लूड करते हुए चलना है, तो ये हो जाएगा सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, हाँ भाई चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस, यही होगा ना, तीन दूनी छह, छह चौक चौबीस, और इसमें से चौबीस जाएगा तो कितना बचेगा बारह। तो डी की वैल्यू कितनी आ गई बारह। नाउ अब हम क्या करेंगे, हम x निकालेंगे। हम क्या निकालेंगे, हाँ जी x निकालेंगे। तो x का क्या होगा, minus b plus minus under root d upon में टू ए। एक्स बराबर भाई ये माइनस किसका है, फॉर्मूले का, और b खुद क्या है, माइनस का सिक्स, ब्रैकेट बंद, plus minus under root d की वैल्यू बारह, टू ए, ए की value two, minus minus plus का six plus minus under root बारह, और ये क्या हो जाएगा दो दूनी चार। अच्छा अब अगर मैं देखूं, क्या मैं इस बारह को चार गुने में तीन लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, चार तिया बारह, सही बात है। क्यों तोड़ा मैंने चार और तीन में, क्योंकि चार जो होता है वो किसी ना किसी का स्क्वायर रूट होता है, इसलिए तोड़ दिया। तो अब जल्दी से बताओ, अगर मैं फोर को स्क्वायर रूट से बाहर निकालूंगा तो क्या वो टू हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, अपॉन में फोर। अब क्या करेंगे, एक बार प्लस में और एक बार माइनस में, ठीक है। तो यहां छोड़ दो, और चाहो तो टू कॉमन लेके काटना चाहते हो कॉमन लेके काट दो, जैसे मैं बता देता हूं। अगर ऊपर से टू कॉमन लोगे तो अंदर क्या बचेगा, थ्री प्लस में अंडर रूट थ्री अपॉन में फोर, काटोगे टू, एक्स बराबर three plus under root three upon two, ये आ गया। और सेम इसका भी आंसर यही होगा, बस प्लस और माइनस का तो फर्क है, तो एक्स का आंसर क्या आ जाएगा, three minus under root three upon में टू, ठीक है। करो, समझ में आई बात? तो देख रहे हो ना आप, मतलब क्या हुआ कि जब देखो अब इधर देखना, अब एक बार नोटिस करो सभी बच्चे कि d की वैल्यू क्या आई, बारह, बारह मतलब जीरो से बड़ी, तो क्या आया, टू डिस्टिंक्ट रियल रूट, मतलब ये भी रियल नंबर है ये भी रियल नंबर है, लेकिन दोनों अलग हैं। इसमें देखो ये प्लस वाली कंडीशन और इसमें माइनस। समझ में आई बात? चलो नोट करो। अब एक बार सेम रियल रूट का भी करा ही देता हूं। चलो ये हो गया होगा, ठीक है। अब देखो जरा इसी का सेकंड पार्ट देखो आप, 4.4 के फर्स्ट का सेकंड पार्ट, ठीक है। हाँ जी, अब क्या है इसका सेकंड पार्ट है, three x square, three x square minus four root three x plus four बराबर जीरो, प्लस फोर बराबर जीरो। अब कुछ नहीं करना बच्चों, आपको पता ही है रूट आ गया, समस्या आ गई, लेकिन हमें डरना तो है नहीं। डी है हमारे पास, b square minus four A C, b कितना है माइनस का four root three square minus four, a कितना है थ्री, सी कितना है फोर। हाँ जी, फोर का स्क्वायर कितना होगा पहले बताओ, माइनस फोर का स्क्वायर सोलह और रूट थ्री का थ्री, रूट थ्री का, अब फोर फोर जा सिक्सटीन इंटू थ्री, तो सोलह तिया अड़तालीस माइनस सोलह तिया अड़तालीस कट के आ गया जीरो। तो देखो डी की वैल्यू क्या आ गई जीरो, यानी कि अगर डी की वैल्यू जीरो आएगी तो जो आंसर आएगा वो दोनों कैसे आएंगे, सेम आएंगे, ठीक है। तो चलो फिर से देख लो, चार का स्क्वायर सोलह, रूट थ्री का थ्री, सोलह तिया अड़तालीस, चार चौक सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, ठीक है। चलो अब क्या है, x minus b plus minus under root d upon में टू ए, तो x बराबर माइनस, ये तो फॉर्मूले का माइनस है, b खुद क्या है minus four root three plus minus under root d की वैल्यू जीरो अपॉन में टू, ए कितना है थ्री, तो भाई ये x माइनस माइनस प्लस का फोर रूट थ्री। अब देखो प्लस माइनस का हम क्या करेंगे, अंडर रूट जीरो तो जीरो ही होता है, तो हटा दो उसको, और ये क्या बन गया सिक्स, कट गया टू और ये कट गया थ्री, तो x बराबर two root three upon three. और अब मैंने क्या बताया था कि भाई इसका आंसर जो होता है वो दो आते हैं, और वो भी कैसे आते हैं सेम, तो इसी आंसर को कितनी बार लिखोगे आप, दो बार लिखोगे। इसी आंसर को कितनी बार लिखोगे, दो बार। ये कब करना है, जब आपका d क्या हो जीरो हो, ये आप जब d क्या हो जीरो हो तभी करना है, ठीक है।
चलो नोट कर लो। उसके बाद एक टाइप और है इसी का, वो और सिखा देता हूं, चैप्टर खत्म हो जाएगा ये। फिर आपको आर डी शर्मा से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, और आर डी शर्मा से फिर हम आगे बढ़ेंगे। बहुत मतलब इजी टॉपिक है ये। अब आपको जितने भी क्वेश्चन मैंने करवाए ना quadratic equation की, आप सबकी प्रैक्टिस इस फॉर्मूले से कर डालो, सबकी प्रैक्टिस इसी फॉर्मूले से कर डालो, आपके लिए बच्चों का खेल हो जाएगा ये फॉर्मूला, ठीक है। कुछ बच्चे कहते हैं याद कैसे करें, अरे भाई पचास क्वेश्चन कर लो, प्रैक्टिस अपने आप याद हो जाएगा, क्यों? लेकिन वही है, पचास क्वेश्चन कौन करेगा, पचास क्वेश्चन तो हम एक साल में भी नहीं करते, तो इसलिए भाई बेटर रहेगा कि एक ही दिन में कर डालो तो जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे फॉर्मूला, ठीक है। चलो ये हो गया होगा। अब निकाल लो 4.4 का क्वेश्चन नंबर सेकंड। इसमें ना बच्चों आपको k की वैल्यू फाइंड करनी है, तो अब मैं ये सब मिटा रहा हूं, ठीक है। हम्म, क्या करना है, k की वैल्यू फाइंड करनी है। लेकिन याद रखना जब भी quadratic equation में k की वैल्यू, जैसे थर्ड चैप्टर में मैंने बताया था ना, थर्ड चैप्टर में क्या बताया था कि जब भी k की वैल्यू निकालने के लिए हो या a या b या किसी की वैल्यू निकालने के लिए हो, तो पहले आप क्वेश्चन ध्यान से पढ़ें कि उसमें इन्फिनिटी सॉल्यूशन लिखा है, वन सॉल्यूशन लिखा है या नो सॉल्यूशन लिखा है, ये सब मैंने कंडीशन बताया था। इसी तरीके से quadratic equation में आपको क्या चेक करना है, quadratic equation में आपको ये चेक करना है कि रियल रूट्स जो बोले गए हैं, रियल रूट्स जो बोले गए हैं, वास्तविक मूल जो बोले गए हैं वो कैसे बोले गए हैं, जीरो से बड़े वाले बोले गए हैं, जीरो के बराबर वाले बोले गए हैं या जीरो से छोटे वाले बोले गए हैं, ये आपको चेक करना है। तो अब देखो सेकंड क्वेश्चन में साफ साफ लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, find the value of k। ठीक है जी, k की वैल्यू निकालो ऑफ द फॉलोइंग, जो क्वेश्चन नीचे दिए गए हैं, so that they have two equal roots. तो टू इक्वल रूट्स कब होते हैं भाई, जल्दी बता दो। जब d बराबर क्या हो, जीरो के। मैंने बताया ना दो बराबर एक जैसे रूट कब आते हैं, जब d की वैल्यू जीरो हो। क्योंकि देखो ग्रेटर देन में क्या होते हैं, दो रूट तो होते हैं लेकिन अलग अलग। लेस देन में क्या होता है, कोई रूट नहीं। लेकिन जीरो पे क्या होता है कि दोनों रूट कैसे आते हैं, सेम आते हैं। दोनों रूट कैसे आते हैं, सेम। तो सेम बोल लो चाहे इक्वल बोल लो, बात एक ही है। तो बस बात खत्म, तो बस बात खत्म। हमें क्या करना है, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, two x square plus k x plus three बराबर जीरो, और कह रहा है कि इसके दो इक्वल रियल रूट हैं। पहले ही बता दिया क्वेश्चन में, क्वेश्चन में क्या बता दिया है कि इसके दो इक्वल या सेम, कुछ भी बोल लो, इक्वल या सेम क्या है, रियल रूट्स हैं। हिंदी में बराबर या समान एक ही चीज है, समान वास्तविक मूल हैं। ये बात हमें इस क्वेश्चन में पहले से ही बता दी गई है। सही बात है बच्चों? जब पहले से ही बता दी गई है तो मैंने क्या बताया है, इक्वल रूट्स का मतलब क्या होता है कि d किसके बराबर होगा, जीरो के। यही बताया ना मैंने आपको कि अगर जब भी वो सेम रियल रूट बोले या इक्वल रियल रूट बोले, बराबर वास्तविक मूल बोले या समान वास्तविक मूल बोले, तो अपने आप आपको d किसके बराबर लेना है, जीरो के। और d होता किसके बराबर है, b square minus four A C के बराबर होता है। सही बात है। b कितना है यहाँ पे, k का स्क्वायर, फोर, a कितना है यहाँ पे टू, c कितना है यहाँ पे थ्री, k का, k का आंसर निकालना है तो k स्क्वायर, फोर टू जा एट, एट चार दूनी आठ, आठ दिया चौबीस, माइनस का चौबीस वहां जाके क्या बन जाएगा, प्लस स्क्वायर वहां जाके क्या बन जाएगा, अंडर रूट। हाँ जी, चौबीस क्या होता है जल्दी बता दो। सो चौबीस जो आएगा वो कैसे आएगा जल्दी बताओ, कैसे मैं निकाल सकता हूं मैं चौबीस। तो देखो आपको यहाँ पे क्या करना है, चौबीस के फैक्टर बनाने तुरंत तुरंत चौबीस के फैक्टर बनाने, दो बारह, दो छह, दो तीन, तीन एक। जिसका जोड़ा बन गया उसको बाहर, जिसका जोड़ा नहीं बना उसे अंदर। तो हाँ जी, जोड़ा किसका बना, टू का, तो टू को बाहर, और जोड़ा किस किस का नहीं बना, टू का और थ्री का, तो दोनों को मल्टीप्लाई में। तो के का आंसर आ गया थ्री टू जा सिक्स, टू रूट सिक्स। लेकिन बच्चों आंसर ये लिख दोगे तो गलत हो जाएगा। अब बोलोगे क्यों? क्योंकि आंसर किसमें से बाहर निकला है, रूट में से, तो आंसर प्लस में और माइनस में दोनों में लेना है। आंसर किसमें लेना है, प्लस में और माइनस में दोनों में लेना है। तो ये बात ध्यान रखना सभी बच्चे। क्लियर हुआ सभी को? कैसे करना है कि भाई जब भी इक्वल रूट्स की बात करें तो d किसके बराबर लो, जीरो के। D का फॉर्मूला क्या होता है, b square minus four A C बराबर जीरो। b की जगह पे b की वैल्यू फोर, a की जगह पे a की वैल्यू, c की जगह पे c की वैल्यू, सॉल्व कर दो, आंसर आ जाएगा। ठीक है, एक क्वेश्चन और कराता हूं, एक क्वेश्चन और कराता हूं। हाँ जी, क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है k x x minus two plus six बराबर जीरो। अब कहोगे ये क्या दे दिया सर अजीब सा है, ये कोई, ये क्या है क्वेश्चन? तो क्वेश्चन आपके दिमाग के अंदर आराम से आंसर आ सकता है, लेकिन कब? जब दिमाग थोड़ा सा चलाओगे। ये सारी चीजें आप सिक्स्थ क्लास से करते आ रहे हो। आप कहोगे मजाक कर रहे हो, मजाक मैं नहीं कर रहा, मजाक आपके दिमाग में बसी हुई है, उसे बाहर निकालना है। कैसे? ब्रैकेट के बाहर है तो अंदर मल्टीप्लाई भी तो करेगा, ये भी तो देख लो, दुनिया की ये भी बात तो सच है। एक्स स्क्वायर बना कि नहीं बना, x into x x square. अब इससे भी तो करोगे तो क्या बनेगा, टू के एक्स, हाँ कि ना, प्लस सिक्स बराबर जीरो। देखो quadratic equation बन गया।
अब तुम्हें पता ही है कि इसके भी रूट कैसे थे, रियल। इसके भी रूट कैसे थे, मतलब रियल रूट्स तो हैं, वो भी कैसे, सेम है या इक्वल है। तो बस d किसके बराबर होगा, जीरो। और d का फॉर्मूला होता क्या है, बराबर जीरो। b क्या दिया हुआ है आपको, माइनस का टू के। के क्यों लेंगे, क्योंकि वेरिएबल x है और k कौन है, कांस्टेंट। फोर, a कौन है, k, c कौन है, सिक्स, बराबर जीरो। माइनस दो का स्क्वायर चार, k का स्क्वायर के स्क्वायर, छह चौक चौबीस, के बराबर जीरो। ठीक है, अब क्या होगा, इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, बस इतना बता दो मुझे। फोर आ रहा है और के आ रहा है, तो के बचा, फोर इसमें से कॉमन लोगे तो बचेगा क्या, सिक्स, और के तो कॉमन आ गया बाहर, बराबर जीरो। अब एक बार इसको जीरो के बराबर और एक बार इसको जीरो के, फोर या मल्टीप्लाई कर रहा वहां जाके डिवाइड, तो के की वैल्यू क्या आई, जीरो, माइनस सिक्स वहां जाके क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स, तो के की वैल्यू क्या आई, सिक्स। अब आपको पता है कि के अगर मैं यहाँ जीरो रखूंगा तो सारा ही जीरो हो जाएगा, तो इसलिए के की वैल्यू जीरो पॉसिबल तो है नहीं, तो इसका मतलब के की वैल्यू क्या आ गई, के की वैल्यू सिक्स आ गई, के की वैल्यू क्या आ गई, सिक्स आ गई। जल्दी से नोट कर लो, है ना आसान सा। और आपको सच बताऊं, चैप्टर हो गया खत्म, चैप्टर हो गया खत्म। अब इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे क्वेश्चन आपको कहां से करके लेकर आने हैं, आर डी शर्मा से। सारे क्वेश्चन बच्चों कहां से करके लेकर आने हैं, आर डी शर्मा से करके लेकर आने हैं। और फिर मैं आप लोगों को, अच्छा एक बात और, एक क्वेश्चन, एक टॉपिक है बच्चों, ये तो नोट कर लिया होगा, एक टॉपिक है कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड, वो मैंने आपको नहीं सिखाया है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपके कोर्स से हट गया है। लेकिन बच्चों अगर मैं एक बार और इसको रीड कर लेता हूं आपके सिलेबस को, मैंने आपके सिलेबस में वैसे देखा नहीं है कहीं पे भी, लेकिन अगर फिर भी कहीं पे लिखा हुआ होगा कि हाँ जी रियल ये क्या नाम है कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड करवाओ, तो मैं आप लोगों को दोबारा करवा दूंगा। लेकिन सिलेबस के अनुसार अकॉर्डिंग टू सिलेबस आपका ये खत्म हो चुका है चैप्टर, क्योंकि कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड आपके कोर्स से लास्ट ईयर ही हट गया था। इस साल अगर उन्होंने अब आगे जाके जोड़ दिया तो मैं आपको यहाँ पर करा दूंगा, ठीक है, क्योंकि वो भी एक आसान ही टॉपिक है। बाकी अगर वो हटा देंगे तो, तो, तो बात ही खत्म, नहीं हटाएंगे तो मैं यहाँ पर फिर से आपको करवा दूंगा। फिलहाल आपका चैप्टर खत्म हो गया है, तो आज की सभा यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और मैं चाहूंगा कि आज जितने भी क्वेश्चन मैंने करवाए हैं वो सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस प्लस आर डी शर्मा से इसी टॉपिक की प्रैक्टिस मुझे करके नेक्स्ट क्लास तक भेजें, और जो भी डाउट होगा फिर हम वो डाउट सेशन में कवर करेंगे, ठीक है। चलिए बाय।